बच्चों देखो ज्ञान बढ़ाओ, पढ़ते जाओ बढ़ते जाओ। शिक्षा दर्शन। जी हाँ, पढ़ाई के साथ मस्ती भी। यह शिक्षा विभाग Rajasthan सरकार द्वारा बच्चों को टीवी के माध्यम से पढ़ाई का अपना एक अनूठा रोचक कार्यक्रम डीडी Rajasthan पर प्रसारित किया जा रहा है, जिसे सभी डीटीएच व केबल नेटवर्क के माध्यम से देखा जा सकता है। नाम है शिक्षा दर्शन। इसके अंतर्गत आप कक्षा एक से बारह तक वीडियो के माध्यम से अध्ययन कर सकते हैं। इस कार्यक्रम में आपको घर बैठे सप्ताह के प्रथम पाँच दिन सभी विषयों की विषय वस्तु अत्यंत रोचक तरीके से समझाई जाएगी तथा प्रत्येक शनिवार को विभिन्न क्षेत्रों जैसे करियर, क्राफ्ट, कला, जीवन कौशल से संबंधित जानकारी के साथ साथ मनोरंजक कहानियों व कठपुतली के खेल का भी आनंद ले सकेंगे। Rajasthan राज्य शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद Udaipur के तत्वावधान में इस कार्यक्रम के अंतर्गत कक्षा एक से बारह तक के लिए प्रतिदिन सवा तीन घंटे के लिए शैक्षिक प्रसारण किया जा रहा है, जिसमें कक्षा नौ से दस के लिए साढ़े बारह से डेढ़ बजे तक तथा कक्षा ग्यारह एवं बारह के लिए डेढ़ से ढाई बजे तक तथा कक्षा एक से पाँच के लिए तीन से साढ़े तीन बजे तक एवं कक्षा छः से आठ के लिए साढ़े तीन से सवा चार बजे तक शैक्षिक कार्यक्रम प्रसारित होगा।
बच्चों, आज हम पढ़ेंगे कक्षा नौ में सामाजिक विज्ञान विषय में बुक अर्थशास्त्र से पालमपुर गाँव की कहानी भाग आठ, नौ व कक्षा दस में संस्कृत विषय में शुचि पर्यावरणम भाग पाँच व सिंधी व्याकरण विषय में अद्दू।
तो बच्चों, हमने पालमपुर गांव की कहानी के बारे में बहुत अधिक जान लिया कि पालमपुर में किस प्रकार से कृषि होती है, कृषि के लिए विभिन्न प्रकार के उत्पादन के साधन होते हैं। और लास्ट वीडियो में हमने ये भी पढ़ लिया कि उत्पादन करने के बाद जो शेष बचता है उसका किसान क्या करते हैं। तो हमने जाना था कि छोटे किसानों के पास तो अधिशेष बहुत कम बचता है, जबकि जो बड़े किसान हैं उनके पास अधिशेष अधिक होता है। क्यों? क्योंकि उनका उत्पादन भी अधिक होता है और वो उस अधिशेष को बाजार में बेचते हैं और उससे लाभ कमाते हैं और वो उसी लाभ या उसी बचत से अगले वर्ष उत्पादन कर पाते हैं। तो इस प्रकार से वो उनका वो साइकिल चलता रहता है और वो और भी अधिक संपन्न होते चले जाते हैं। तो वो था अधिशेष कृषि उत्पादों की बिक्री के बारे में। हमने बात की थी कि हम पालमपुर में कृषि के अतिरिक्त क्रियाओं को भी जानेंगे। तो आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे पालमपुर में होने वाली गैर कृषि क्रियाएं। ठीक है बच्चों, तो आइए देखते हैं। पालमपुर में हमने बताया था कि 75% जनसंख्या कृषि पर निर्भर रहती है। अब भूमि तो होती है स्थिर और उसी पे यदि कृषि की जाती है तो सभी लोगों को ना तो रोजगार मिल पाता है और सभी उत्पादन भी पूर्णतः पूरा नहीं हो पाता कि जो सब लोगों में बढ़ जाए। तो वहाँ के लोगों ने सोचा कि कुछ क्यों ना कुछ ना कुछ और भी रोजगार के साधन देखे जाएं। तो पालमपुर में आई गैर कृषि क्रियाएं। तो गैर कृषि क्रियाएं क्या हो गई? जो कृषि के अतिरिक्त क्रियाएं की जाती है जिनमें कि व्यक्ति रोजगार में लगा हुआ होता है, उसे ही हम कहते हैं गैर कृषि क्रियाएं। तो पालमपुर में भी बहुत सारी गैर कृषि क्रियाएं हैं, जैसे कि डेयरी, परिवहन और जो छोटे मोटे उद्योग धंधे होते हैं। आ रहा है बच्चों समझ में? तो ये सारी होती हैं गैर कृषि क्रियाएं। इसके बारे में हम पहले भी बात कर चुके थे। जब हमने बोला कि 75% जनसंख्या कृषि कार्यों में लगी हुई है, तो बाकी कितनी बची? 25% जनसंख्या। तो 25% जनसंख्या गैर कृषि कार्यों में लगी हुई है। कहाँ? पालमपुर में। ठीक है बच्चों, कि कृषि के अतिरिक्त की जाने वाली जो आर्थिक क्रियाएं होती हैं वो क्या कहलाती हैं? गैर कृषि क्रिया। और कितने लोग इंडल्ज हैं इसमें? 25% लोग इसमें लगे हुए हैं। अब हम वन बाय वन जो पालमपुर में गैर कृषि क्रियाएं होती हैं उसके बारे में अध्ययन करेंगे। तो सबसे पहले गैर कृषि क्रिया जो पालमपुर में है वो एक प्रचलित है और वो है डेयरी। आपने तो जाना ही होगा कि जो व्यक्ति कृषि करता है वो अधिकतर क्या करता है, पशुपालन भी कर लेता है, क्योंकि जो कृषि से बचता है, जैसे कि हमने बात की थी ज्वार और बाजरा जो बचते हैं वो ही क्या होता है, पशुओं को चारे के रूप में खिला लिया जाता है और पशुओं से दूध प्राप्त होता है जिसका कि वो उपयोग घर के कार्यों में कर लेते हैं। तो पालमपुर में क्या हुआ कि वहाँ के जो लोग हैं उन्होंने क्या किया, पशुओं को पालना शुरू किया, अर्थात भैंसों को पालना शुरू किया। अब जो उनके जो खेतों में बचने वाली जो चरी है, ज्वार है, बाजरा है, घास है, वो इसको भैंसों को खिला दिया करते थे और जो दूध उनकी पूर्ति होती थी खुद की उसको रख लेते थे और बाकी जो दूध है, दूध तो बहुत अतिरिक्त मात्रा में होता है, उसे वो क्या करते थे, रायगंज में जाकर बेच देते थे। अब रायगंज में क्या है, वहाँ पर दूध संग्रहण केंद्र और शीतलन केंद्र है जो कि शाहपुर के व्यापारियों ने लगवाया है। वहाँ पर क्या होता है, सारा जो दूध है वो इकट्ठा किया जाता है और वहाँ से बड़े कस्बों में वो दूध बेचा जाता है। जैसा कि आपने देखा होगा कि पैक्ड पैक्ड दूध आता है, आता है ना, सरस, अमूल, बहुत सारी डेयरी हैं। तो उसमें यही होता है कि जो गांव के जो दूध वाले होते हैं वो उनको दूध सप्लाई करते हैं, वो उसका संग्रहण या शीतलन जो भी उन्हें करना होता है वो करते हैं, उसे पैक्ड करते हैं और फिर ये शहरों में सप्लाई हो जाता है। तो इस प्रकार से इसमें बहुत से लोगों को रोजगार प्राप्त होता है। तो जो पालमपुर के लोग हैं उनको भी इसकी वजह से रोजगार प्राप्त हुआ। डेयरी क्रिया की वजह से बहुत सारे लोग क्या हुए, रोजगार में आए। ठीक है, तो ये है पालमपुर में डेयरी क्रिया। गैर कृषि क्रिया पहली कौन सी है, डेयरी। कि भैंसों को क्या खिलाया जाता है, घास, ज्वार और बाजरा। दूध को कहाँ बेचा जाता है, रायगंज में, क्योंकि रायगंज ही सबसे पास पड़ता है पालमपुर के। और रायगंज में दूध संग्रहण और शीतलन केंद्र है जहाँ से दूध दूसरे कस्बों में भेजा जाता है। तो ये था पहली गैर कृषि क्रिया डेयरी उद्योग। अब दूसरा क्या है कि पालमपुर में छोटे-छोटे लघु स्तरीय निर्माण उद्योग हैं। आपने देखा भी होगा कि गांव में लोग बैठे होते हैं परिवार के साथ, कोई क्या बना रहा होता है, देखा होगा ना, छोटी छोटी सी बांस की टोकरियां बनाई जाती हैं। इसके अलावा कुम्हार होता है, वो मिट्टी के बर्तन बना रहा होता है। तो ये सारे होते हैं लघु स्तरीय विनिर्माण उद्योग। तो पालमपुर में इस प्रकार के उद्योग में 50 से कम लोग लगे हुए हैं, उसी को ये लघु विनिर्माण उद्योग कहते हैं। जबकि जो बड़े कस्बे होते हैं या बड़े शहर होते हैं, वहाँ पर बहुत अधिक लोग, हम ये कह सकते हैं सैकड़ों लोग भी लघु लघु उद्योग तो बोलेंगे नहीं उनको, हम बड़े उद्योग बोलेंगे, तो उसमें लगे हुए होते हैं। जबकि जो पालमपुर है उसमें बहुत कम लोग, 50 से भी कम लोग इन उद्योगों में लगे हुए हैं। और बड़े उद्योगों में आप देखते हो बहुत सारी मशीनरी से उत्पादन किया जाता है, अर्थात उत्पादन की विधि बहुत जटिल होती है। जबकि पालमपुर में जिस उत्पादन विधि से किया जाता है वो उत्पादन विधि बहुत सरल होती है, वो अधिकतर हाथों से ही सारा कार्य करते हैं। तो बच्चों जो पालमपुर है इसमें आप देख पा रहे हैं कि अधिकतर जो लोग हैं वो परिवार की सहायता से, पारिवारिक श्रम की सहायता से क्या करते हैं, जो विनिर्माण करते हैं, और कभी-कभी वो किराए पर श्रमिक भी ले लेते हैं। तो यही सारी बात यहाँ लिखी गई है कि पालमपुर में लघु स्तरीय विनिर्माण उद्योग किस प्रकार होता है, कि 50 से कम लोगों के द्वारा होता है लघु स्तरीय विनिर्माण उद्योग, सरल उत्पादन विधि काम में ली जाती है और छोटे पैमाने पर उद्योग किया जाता है। जबकि जो बड़े शहर होते हैं वहाँ पर बड़े पैमाने पर होता है। जैसा कि मैंने अभी बताया था कि सैकड़ों लोग उसमें क्या लगे रहते हैं, काम पर लगे हुए होते हैं। पारिवारिक श्रम की सहायता से ही किया जाता है और कभी-कभार किराए के श्रमिकों को भी ले लिया जाता है। जब ज़्यादा जरूरत होती है तो वो किराए के श्रमिकों को लेते हैं। अब हम ये जो लघु स्तरीय विनिर्माण उद्योग है वो कैसे पनपते हैं, तो इसे हम मिश्री लाल की कहानी के द्वारा जानेंगे कि मिश्री लाल एक किसान है। अब उसने क्या देखा कि गांव में जो बहुत सारे गन्ने का उत्पादन होता है, तो उसने एक मशीन खरीद ली गन्ने से रस निकालने की, और वो उस गन्ने की मशीन से जो कि बिजली से चलती थी उससे वो क्या करने लगा, गन्ने का रस निकालने लगा और उससे फिर वो गुड़ बनाने लगा। हालांकि पालमपुर में पहले भी गन्ने से रस निकाला जाता था, लेकिन पहले वो परंपरागत विधियों से, बैलों के द्वारा, आपने कभी देखा भी होगा कि वो बैलों के द्वारा उसकी पिराई की जाती है और गन्ने का रस निकाला जाता है। अब मिश्री लाल को इसमें कैसे रोजगार मिला, तो मिश्री लाल जैसे गांव के और लोग हैं उनने उनसे भी गन्ना खरीद लेता है और उससे रस निकालता है, उसका गुड़ बनाता है और पास में जाके रायगंज के व्यापारियों को बेच देता है। तो इस प्रकार से मिश्री लाल को अधिक लाभ मिलता है। तो मिश्री लाल का क्या हुआ, रोजगार का साधन हो गया ना कि गन्ना पिराई करना। उसने केवल क्या खरीदा, उसने एक मशीन खरीदी और इस प्रकार से उसको रोजगार प्राप्त हुआ।
कृषि कार्य से हटकर वो किसमें लगा? गैर कृषि कार्य में। ठीक है बच्चों, तो ये था पालमपुर में लघु स्तरीय विनिर्माण उद्योग। अब जो तीसरा जो उद्योग है, जो पालमपुर में गैर कृषि क्रियाएं हैं, वो है दुकानदार। आपने देखा भी होगा कि गांवों में बहुत छोटी-छोटी सी दुकान होती है। वो दुकान अधिकतर किसकी होती है? जनरल स्टोर की होती है, जिसमें अधिकतर छोटी-मोटी चीज़ें जैसे कि बिस्किट, तेल, साबुन, खाने पीने की चीज़ें, समझ में आ रहा है, टूथपेस्ट हुआ, ये सारी चीज़ें वहाँ पर मिलती हैं। तो पालमपुर में भी ऐसी दुकानें हैं जिस पर कि छोटा-छोटा सामान मिलता है और वो सामान वो लोग कहाँ से लाते हैं? वो जो पास का जो कस्बा है वहाँ से थोक बाज़ार से वो उसे खरीद के लेके आते हैं और लोगों की आवश्यकताओं की पूर्ति करते हैं। ठीक है बच्चों, और ये जो दुकानें होती हैं वो अधिकतर जनरल स्टोर्स होती हैं और बस स्टैंड पे अधिकतर मिलती हैं। आपने देखा भी होगा, यदि आप किसी गांव के रास्ते से गुजरे होंगे तो बस स्टैंड पे छोटी-छोटी दुकानें मिलेंगी और ये दुकानें जो अधिकतर क्या करते हैं लोग घर के कोने में ही खोल लेते हैं। ठीक है बच्चों, तो यही सारी बात यहाँ पर लिखी हुई है कि पालमपुर के दुकानदार किस प्रकार से अपनी दुकानदारी चलाते हैं कि शहर के थोक बाजारों से वस्तुएं खरीदकर गांव में बेचते हैं। छोटी दुकानें होती हैं, अधिकतर किसकी होती है? जनरल स्टोर की दुकानें या तो बस स्टैंड पर या घर के एक भाग में होती है, जिन पर इधर अधिकतर क्या मिलती है? खाने की चीज़ें मिलती हैं। ठीक है बच्चों, अब पालमपुर में जो दुकानदार है वो एक दुकानदार भी कैसे दिमाग में आया कि दुकानदारी चलाई जाए, तो उसका एक उदाहरण हम एक कहानी के द्वारा जानेंगे और ये कहानी है किसकी? करीम की। तो बच्चों करीम है, उसने क्या सोचा कि उसने देखा कि गांव के जो बच्चे हैं वो पढ़ने के लिए, कॉलेज पढ़ने के लिए या आगे की पढ़ाई करने के लिए शहर में जाते हैं और उनको कंप्यूटर का कोर्स भी करना होता है। तो वो क्या करते हैं, कंप्यूटर के कोर्स के लिए शहर में जाते हैं, उनका आने जाने का किराया भी खर्च होता है और इसके अलावा उनकी फ़ीस वगैरह भी बहुत ज़्यादा लगती है। तो उसने सोचा क्यों ना मैं गांव में ही एक कंप्यूटर सेंटर खोल लूँ। तो उसने क्या किया, गांव में कंप्यूटर सेंटर खोल लिया और जो गांव में दो लड़कियां थी जिन्होंने कि क्या कंप्यूटर में डिग्री हासिल कर ली थी, तो उसने उसको वहाँ पर रोज़गार में लगा लिया। तो इससे क्या फ़ायदा हुआ, इससे ये फ़ायदा हुआ कि जो करीम है उसके पास रोज़गार हो गया, जो वो दो लड़कियां थी उनको भी रोज़गार मिल गया और जो गांव के जो बच्चे थे जो बाहर जाते थे कंप्यूटर का कोर्स करने के लिए, उनको अपने गांव में ही कंप्यूटर का कोर्स अवेलेबल हो गया। तो इस प्रकार से करीम ने बहुत अच्छे से काम किया और उसने अपने गांव में ही कंप्यूटर की दुकान ली और इस प्रकार से वो लाभ भी कमाने लगा। आया बच्चों समझ में? तो किस प्रकार से पालमपुर गांव के दुकानदार पनपते हैं और वो कृषि कार्यों को छोड़कर गैर कृषि कार्यों में लगे हैं। तो ये थे पालमपुर के दुकानदार। ठीक है बच्चों, तो अभी हमने तीन चीज़ों का अध्ययन कर लिया, एक तो डिग्री का, एक लघु स्तरीय उद्योग का और एक किसका अध्ययन किया है अभी अभी हमने? दुकानदारों का। अब जो चौथी जो क्रिया है पालमपुर में गैर कृषि, वो कौन सी है? वो है परिवहन क्रिया। तो बच्चों, हमने पढ़ा था कि पालमपुर से रायगंज तीन किलोमीटर की दूरी पर स्थित है, ऐसा ही हमने देखा था। और ये जो जुड़ा हुआ है वो किससे जुड़ा हुआ है? सड़कों से जुड़ा हुआ है। इसके बीच में परिवहन के कई साधन चलते हैं, जैसे कि जीप है, ट्रक, बस, बैलगाड़ी। समझ में आ रहा है बच्चों? मोटरसाइकिल। तो क्या होता है कि पालमपुर से रायगंज आने जाने के लिए या तो व्यक्ति जाते हैं या वस्तुएं जाती हैं, तो इन परिवहन के साधनों की आवश्यकता पड़ती है। तो पालमपुर के, के जो कई गांववासी हैं वो क्या करते हैं, ये सुविधा उपलब्ध करवाते हैं। इसके बदले में वो लोगों से क्या लेते हैं, पैसे लेते हैं। तो इस प्रकार से उनका भी लाभ हो जाता है और बाकी लोगों को भी सुविधा हो जाती है, क्योंकि उनकी वस्तुएं या फिर वो खुद क्या करते हैं, रायगंज पहुंच जाते हैं या रायगंज से आ जाते हैं। अब हम यहाँ पढ़ेंगे किसकी कहानी, किशोर की कहानी। कि जो किशोर है, पहले हम ये देख लेते हैं सारी चीज़ें कि परिवहन एक तेजी से उभरता हुआ क्षेत्र है। कहाँ पर? पालमपुर में। यहाँ कई तरह के वाहन पालमपुर से रायगंज के बीच परिवहन की सुविधा देखते हैं। ये परिवहन के साधन लोगों और वस्तुओं को लाने ले जाने का कार्य करते हैं और इसके बदले में वो क्या लेते हैं, पैसे ले लेते हैं। अब ये जो चारों जो क्रियाएं हैं जिसके बारे में यहाँ लिखा हुआ है, इसको अपनी कॉपी में जरूर लिख लीजिएगा, ठीक है बच्चों। तो हम क्या पढ़ रहे थे, किसकी कहानी, किशोर की कहानी। तो किशोर है, उसने, वो भी एक खेतीहर मजदूर है, श्रमिक है। अब उसने क्या सोचा, वो बैंक गया और बैंक से उसने क्या किया, लोन ले लिया। अब ये लोन भी एक सरकारी सुविधाओं के अंतर्गत था जो निर्धन परिवारों को मिल रहा था। तो उसने वो लोन की राशि ली और उससे उसने एक भैंस खरीद ली। अब उस भैंस से वो दूध निकालने लगा। अब उसने क्या सोचा, उस भैंस से उसने बना ली भैंसा गाड़ी, ठीक है बच्चों, उसके पीछे ट्रॉली लगा ली तो वो क्या बन गई, भैंसा गाड़ी। अब वो भैंसा गाड़ी से क्या काम लेने लग गया, उस भैंसा गाड़ी में वो वस्तुओं को या गांव के लोगों को लोड करके कहाँ ले जाता है, रायगंज ले जाता है और रायगंज से वापस भी ले आता है। इसके अलावा जो कुम्हार है उसको मिट्टी चाहिए तो वो मिट्टी ले आता है। और यदि गुड़ है, जैसे हमने बात की थी मिश्री लाल के गुड़ की, तो गुड़ की यदि सप्लाई करनी है तो वो कार्य भी वो कर लेता है। तो इस प्रकार से वो क्या होता है, परिवहन के साधन के रूप में भैंसा गाड़ी को प्रयोग में लेता है और इससे उसको भी क्या हो जाती है, आय हो जाती है और गांव के लोगों को भी बहुत अधिक सुविधा हो जाती है। तो इस प्रकार से उसने क्या किया, भूमिहीन तो कृषक था ही, अपनी भूमि नहीं थी तो वो गैर कृषि कार्यों में लग गया। तो ये थी पालमपुर में गैर कृषि क्रियाएं। ध्यान है बच्चों कि तो हमने आज क्या क्या पढ़ा, हमने पढ़ा कि पालमपुर में 25 प्रतिशत लोग गैर कृषि कार्यों में लगे हुए हैं। कौन कौन से हैं? एक तो डेयरी की बात की हमने, लघु स्तरीय विनिर्माण उद्योग की बात की, इसके बाद हमने बात की पालमपुर में जो दुकानदार हैं उसमें हमने पढ़ी थी ना करीम की कहानी, और इसके बाद हमने बात की किशोर की कहानी के माध्यम से कि पालमपुर में जो परिवहन है जो कि एक तेजी से उभरता हुआ क्षेत्र बनता जा रहा है। तो बच्चों इसी के साथ एक खुशखबरी ये है कि आपका चैप्टर पालमपुर गांव की कहानी यहीं पे ख़त्म होता है। कुछ प्रश्न आपकी किताब में पीछे भी दिए हुए हैं, देखा ना आपने, तो उनको भी हम सॉल्व करेंगे। तो आइए देखते हैं पहला प्रश्न। बच्चों पहला प्रश्न है पालमपुर की जो अवस्थिति है, उसका क्षेत्र है, जो कि हमने परिचय के बारे में देखा था, उसमें से है कि भारत की जनगणना के दौरान 10 वर्ष में एक बार प्रत्येक गांव का सर्वेक्षण किया जाता है। आपको पता होना चाहिए कि हर 10 साल में एक गांव का सर्वेक्षण होता है, उसकी जनसंख्या, उसकी स्थिति, सबके बारे में जाना जाता है। तो पालमपुर से संबंधित सूचनाओं के आधार पर निम्न तालिका को भरिए। ये जो पूरी जो तालिका है वो आपको आपकी बुक में दी हुई है, मैं इसको वन बाय वन बताऊंगी। तो सबसे पहले उसने पूछा है कि पालमपुर की अवस्थिति आपको बतानी है। तो आप क्या बताएंगे अवस्थिति में कि पड़ोसी और गांवों और कस्बों से ये क्या हुआ है, पालमपुर बहुत अच्छे से जुड़ा हुआ है। हमने बताया था ना कि पालमपुर रायगंज से बहुत अच्छे से जुड़ा हुआ है। इसके अलावा जो आसपास के जो कस्बे हैं, गांव हैं, उनसे भी पालमपुर सड़कों के माध्यम से जुड़ा हुआ है, जिसपे बहुत सारे परिवहन के साधन चलते हैं। बात की थी ना हमने। तो निकटतम छोटा कस्बा कौन सा है? शाहपुर है। और बड़ा गांव कौन सा है? रायगंज, रायगंज। ठीक है, कस्बा तो कौन सा है? शाहपुर, हमने बात की थी। और जो गांव है बड़ा वो कौन सा है? रायगंज। तो ये हो गई इसकी पालमपुर की अवस्थिति। ठीक है, अब इसमें दूसरी चीज़ क्या पूछी है? दूसरी पूछी है गांव का कुल क्षेत्र। तो हमने बात की थी कि गांव में जो कुल क्षेत्र में से कुछ क्षेत्र तो ऐसा है जो सिंचित है, कुछ क्षेत्र ऐसा है जो कि असिंचित है, और कुछ क्षेत्र ऐसा है जहाँ की घर बने हुए हैं या फिर खाली पड़ा हुआ है या स्कूल्स हैं, वो हो गया बाकी क्षेत्र। तो किस प्रकार से है वो? तो 200 क्षेत्र, 200 हेक्टेयर जो क्षेत्र है वो तो सिंचित है, 50 असिंचित है और ये 26 हेक्टेयर है जो कि बाकी है। तो इस प्रकार से 250 और 26 कितना हो गया कुल क्षेत्र? 276 हेक्टेयर। तो आपको आंसर लिखना है इसमें कि गांव का जो कुल क्षेत्र है वो कितना है? 276 हेक्टेयर। ठीक है, अब इसमें तीसरी स्थिति पूछी हुई है कि भूमि का उपयोग, जैसे कि हमने अभी बता दिया कि सिंचित कितनी है, असिंचित कितनी है, 26 इसने आपको दी हुई है। देखो हमने मैंने बताया था निवास स्थान है, तालाब है, चारागाह है, स्कूल्स और ये हॉस्पिटल्स, वो है 26 हेक्टेयर में। तो आपको वही फिल करना है, सिंचित कितनी है और असिंचित कितनी है। तो कितनी है, जो सिंचित भूमि है वो तो है 200 हेक्टेयर और असिंचित है 50 हेक्टेयर, और इस प्रकार से जो शेष है वो 26। तो कुल हो गई ना आपकी कितनी, दो सौ हेक्टर। तो गाँव की कुल ज़मीन कितनी हो गई? दो सौ छिहत्तर हेक्टर और उसको इस प्रकार से डिवाइड किया है, सिंचित, असिंचित और शेष भूमि। ठीक है बच्चों, अब अगली चीज़ पूछी है कि सुविधाएँ कौन कौन सी हैं। हमने बहुत अच्छे से बताया था कि शैक्षिक सुविधाएँ कैसी हैं, मेडिकल फैसिलिटीज़ कैसी हैं, मार्केट कैसा है, सिंचाई कैसी है, बात की थी ना हमने। तो सुविधाओं में सबसे पहले आता है शैक्षिक। तो शैक्षिक सुविधाएँ कैसी हैं? एक उच्च विद्यालय है और दो क्या है? प्राथमिक विद्यालय, बात की थी हमने। इसके बाद चिकित्सा, एक तो है सरकारी प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र पीएचसी और इसके साथ है एक निजी औषधालय दवाखाना। ठीक है, बाजार, तो यहाँ का बाजार एक सुविकसित बाजार है जहाँ पर दुकानदार हैं, हमने बात की थी कि दुकानदार हैं यहाँ पर। ठीक है, इसके बाद है बिजली पूर्ति। तो पालमपुर के अधिकतर घरों में क्या है? बिजली के कनेक्शन लगे हुए हैं। हमने कहा था ना कि पालमपुर में बिजली आई हुई है, उसी से क्या होती है? सिंचाई होती है। इसके बाद है संचार, तो सड़कों और परिवहन की सुविकसित प्रणाली हमने विभिन्न कहानियों के माध्यम से जाना था, जाना था नहीं जाना था कि वहाँ पर भैंसा गाड़ी भी चलती है। इसके अलावा मिश्री लाल है वो अपना गुड़ भी बेचता है, तो परिवहन के साधन चलते हैं। इसके बाद है निकटतम कस्बा कौन सा है? शाहपुर। बड़ा गांव तो कौन सा है? रायगंज, और कस्बा है शाहपुर। ठीक है बच्चों, तो इस प्रकार से ये इसका आंसर हो गया पूरा। अब सेकंड क्वेश्चन है कि खेती की आधुनिक विधियों के लिए ऐसे अधिक आगतों की आवश्यकता होती है, उन्हें उद्योगों में विनिर्मित किया जाता है, क्या आप सहमत हैं? आप समझ पा रहे हैं कि क्वेश्चन क्या है कि जो आधुनिक विधियों में कई चीज़ों की आवश्यकता होती है आगतों की। अब याद आ रहा है कुछ कि मैम ने क्या बताया था? मैंने बताया था ना कि आधुनिक विधियों में बहुत सारे यंत्रों की, मशीनरों की, रासायनिक उर्वरकों की, कीटनाशकों की आवश्यकता होती है। तो ये सारे बनते कहाँ हैं? ये सारे निर्माण उद्योगों में बनते हैं। तो इसका आंसर आपके लिए हाँ ही होना चाहिए कि हाँ, क्योंकि ये सारी चीज़ें कहाँ बनती हैं? निर्माण उद्योगों में बनती है। उद्योग धंधों में तो ही बनकर आएगी आपकी। ट्रैक्टर है या फिर और कोई मशीनरी, थ्रेशर है, हार्वेस्टर है, इसके अलावा उर्वरक भी उद्योगों में बनते हैं। तो कीटनाशक भी कहाँ बनते हैं? उद्योग धंधों में। तो इसीलिए उद्योग धंधों की आवश्यकता होती है। ठीक है बच्चों, तो इसका आंसर यही है कि हाँ, आधुनिक कृषि तरीकों को कारखानों में निर्मित अधिक संसाधन चाहिए, एचआईवी बीजों को अधिक पानी चाहिए, इसके साथ ही बेहतर नतीजों के लिए रासायनिक खाद, कीटनाशक भी चाहिए। किसान सिंचाई के लिए नलकूप लगाते हैं, ट्रैक्टर और थ्रेशर है बच्चों ये, इसको आप थ्रेशर लिखिएगा कि ट्रैक्टर और थ्रेशर जैसी मशीनें भी प्रयोग की गई है। एच वाई वी बीजों की सहायता से गेहूं के पैदावार 1300 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर से बढ़कर 3200 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर तक हो गई है। ये सारी चीज़ें मैंने आपको लिखवा रखी हैं, बता रखी हैं, आपको केवल इनको बिल्कुल सुव्यवस्थित तरीके से लिखना है, जो कि यहाँ पर आंसर दे रखा है। और अब किसानों के पास बाजार में बेचने के लिए अधिक मात्रा में फालतू गेहूं, अधिशेष गेहूं है। ठीक है बच्चों, तो इस प्रकार से इसका आंसर आप लिख लेंगे कि हाँ हम सहमत हैं। अगला प्रश्न है, पालमपुर में बिजली के प्रसार ने किसानों की किस तरह मदद की है? ये तो मैंने आपको काफी बार बताया था कि बिजली आने से क्या हुआ, सिंचाई की सुविधाओं का विस्तार हुआ। जहां पहले कुओं से रहट द्वारा निकाल ले जाता था पानी और बहुत मेहनत लगती थी, और अब क्या हो गया, जो बिजली है उसके कारण सिंचाई की सुविधा हो गई और नलकूपों से सिंचाई की जाने लगी और सिंचित क्षेत्र भी बहुत अधिक बढ़ गया। ठीक है बच्चों, तो यही इसका आंसर है कि बिजली से खेतों में स्थित सभी नलकूपों और विभिन्न प्रकार के छोटे उद्योगों को विद्युत ऊर्जा मिलती है। पालमपुर के किसानों की बिजली के प्रसार ने कैसे सहायता की, अभी वन बाय वन बताएगा आपको कि इसमें पालमपुर के किसानों को अपने खेतों की सिंचाई बेहतर तरीके से करने में सहायता की। इससे पहले वो क्या करते थे, रहट द्वारा सिंचाई करते थे, जो कि अब अधिक प्रभावशाली हो गया और बिजली की सहायता से अब वो क्या करने लगे, अधिक बड़े क्षेत्र में नलकूपों से प्रभावशाली तरीके से सिंचाई करने लगे। इसके बाद बिजली से सिंचाई प्रणाली में सुधार के कारण किसान पूरे वर्ष के दौरान, पहले तो कभी-कभी मानसून पर निर्भर करते थे, अब पूरे वर्ष के दौरान वो फसलों को सींच सकते हैं। मानसून की बरसात पर उन्हें निर्भर रहने की कोई आवश्यकता नहीं है, क्योंकि वो मानसून की बरसात कैसी होती है, अनिश्चित होती है, जबकि सिंचाई में वो मन करे तब भी उसको सींच सकते हैं जब भी उन्हें आवश्यकता हो। बिजली के प्रयोग के कारण पालमपुर के किसानों को बहुत से हाथ के कामों और चिंताओं से मुक्ति मिल गई। पहले रहट द्वारा निकालते थे तो उनको परिश्रम तो लगता ही था ना, अब उससे भी उनको मुक्ति मिल गई। ठीक है बच्चों, अब इसके बाद अगला प्रश्न है, क्या सिंचित क्षेत्र को बढ़ाना महत्वपूर्ण है? हाँ, क्योंकि मानसून तो अनिश्चित होता है, इसलिए सारी फसलें क्या हो जाती है, खराब हो जाती हैं, उत्पादन कम होता है, अधिशेष कम होता है और किसानों को बहुत नुकसान होता है। तो सिंचाई करना महत्वपूर्ण है ना, तो इसमें हाँ ही आंसर आएगा। देखिए कि सिंचित क्षेत्र को बढ़ाना जरूरी है, क्योंकि भारत में मानसून की बरसात कैसी, जैसे मैंने बताया था वही आंसर है ना, उसको बस आपको इस तरीके से लिखना है कि अनिश्चित और भ्रमणशील है, कृषि के भूमि किसानों के लिए पर्याप्त नहीं है। यदि किसानों को सिंचित भूमि खेती के लिए उपलब्ध हो जाती है तो वो थोड़ी भूमि, यहाँ बेटा थोड़ी भूमि आएगा, थोड़ी भूमि में, कि थोड़ी भूमि में ही क्या कर पाते हैं, अधिक उत्पादन कर पाते हैं। यदि उनको सिंचाई की सुविधा मिल जाती है तो कम भूमि में अधिक उत्पादन हो पाता है। ठीक है बच्चों, अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है कि पालमपुर के 450 परिवारों में भूमि का वितरण। मैंने आपको समझाया था ना कि किस प्रकार से 450 परिवार है उनको भूमि मिली हुई है। कुछ को तो दो हेक्टेयर, कुछ तो ऐसे ही जिनको मिली ही नहीं है, अर्थात वो भूमिहीन है। कुछ ऐसे हैं जिनको दो हेक्टेयर से कम मिली है, कुछ ऐसे हैं जिनको दो हेक्टेयर से ज़्यादा और कुछ ऐसे हैं जिनको कि दस हेक्टेयर तक भी मिली है। तो वही क्लासिफिकेशन यहाँ दे रखा है कि भूमिहीन परिवार तो 150 हैं जो कि अधिकांशतः क्या हैं, दलित हैं। इसके बाद दो हेक्टेयर से कम वाले 180 और दो हेक्टेयर से अधिक भूमि वाले पिचानवे, दस हेक्टेयर से अधिक भूमि वाले कितने हो गए? पच्चीस। ठीक है बच्चों, तो इस प्रकार से कुल कितने परिवार हो गए? 450 परिवार। तो आपको इसी तरीके से सारणी बनाकर आनी है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखें। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि पालमपुर में खेतीहर श्रमिकों की मजदूरी न्यूनतम मजदूरी से कम क्यों है? इसके बारे में भी हम डिस्कस कर चुके थे कि क्या है कि वहाँ पर मजदूर तो हो गए अधिक और वो कम मजदूरी पे भी क्या करने के लिए तैयार हो जाते हैं, कार्य करने के लिए तैयार हो जाते हैं। तो जो बड़े किसान हैं वो क्या सोचते हैं अपना प्रॉफिट कमाने के लिए, तो वो जो सबसे कम मजदूरी माँगता है वो उसको ही लगा लेते हैं। इसीलिए पालमपुर में मजदूरी क्या है, कम है। हम देखते हैं इसका आंसर यही है कि पालमपुर में खेतीहर मजदूरों में काम करने के लिए क्या है, प्रतिस्पर्धा, इसलिए लोग कम दरों पर ही मजदूरी करने के लिए तैयार हो जाते हैं। ठीक है बच्चों, लिख लेंगे आप इसका आंसर, आप नोट भी कर लीजिएगा, वीडियो को पॉज कीजिए और अपने आंसर को फटाफट फटाफट अपनी कॉपी में लिख लीजिए। अब नेक्स्ट देखें, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अपने क्षेत्र में दो श्रमिकों से बात कीजिए। बच्चों आप एक चीज़ ध्यान देना कि आपने अभी तक एट में पढ़ा था, एसएस तो पढ़ा था, एसएस भी और बाकी सब्जेक्ट्स भी पढ़े थे, तो उसमें क्या था कि आपको आंसर डायरेक्टली देना होता था कि आपके चैप्टर में चीज़ें दी हुई हैं, आपको उसका आंसर लिखना होता है। लेकिन यहाँ जब आपको सीबीएसई पैटर्न मिल रहा है तो इसमें क्या है कि आपको ये सारी चीज़ें अवलोकन से भी देखनी है। जो भी क्वेश्चन आंसर मिलेंगे वो अवलोकनों के आधार पर भी होंगे। जैसे कि इसमें ही बोला है कि आप दो श्रमिकों से बात कीजिए, वो इसीलिए था कि आपने पूरा चैप्टर पढ़ा तो आप आसपास के श्रमिकों के बारे में भी तो जाने कि हाँ जो आपके आसपास जो श्रमिक रहते हैं, आप जिन श्रमिकों को जानते हैं उनकी स्थिति क्या है। तो वही हम देखते हैं कि खेतों में काम करने या विनिर्माण कार्य में करने वाले मजदूरों में से किसी को भी चुने, कोई भी मजदूर हो सकता है, वो आप जिसको चुनते हैं उन्हें कितनी तो मजदूरी मिलती है। आप उनसे पूछें कि उस कितनी मजदूरी मिलती है, उन्हें नकद पैसा मिलता है। हमने बात की थी ना कि मजदूरी दो रूपों में दी जाती है, या तो नकद के रूप में या वस्तु के रूप में। या वस्तु में क्या उन्हें नियमित रूप से काम मिलता है या फिर वो कर्ज में है। जो सारी बातें हमने लेसन में डिस्कस की थी वही उसने क्वेश्चन में पूछी है। तो वो आप अपने तरीके से इसका आंसर लिख ही देंगे कि आपने पूछा उसको क्या मजदूरी मिलती है। अब जैसे मैंने पूछा उसका आंसर आप देख लीजिए कि मैंने किस तरीके से, तो हमारे क्षेत्र में मैंने रामदयाल और लक्ष्मी दो खेतीहर मजदूर हैं उनसे पूछा, क्योंकि एक निर्माण स्थल पर काम करते हैं, कुछ निर्माण हो रहा है, भवन निर्माण हो रहा है या फिर मंदिर निर्माण हो रहा है, जो भी है वो वहाँ पर काम कर रहे हैं। मजदूरी के रूप में उनको केवल सत्तर अस्सी रुपए मिलते हैं। हाँ, उन्हें मजदूरी नकद मिलती है, मजदूरी तो उन्हें नकद मिलती है, कोई वस्तु के रूप में नहीं मिलती, लेकिन केवल कितनी मिलती है, सत्तर अस्सी रुपए। और उनमें वे अधिकतर को नियमित रूप से काम नहीं मिलता, मतलब जब भी काम होता है, निर्माण उद्योग चलते हैं, कुछ निर्माण हो रहा होता है, तभी उनको काम मिलता है, अन्यथा उनको काम नहीं मिलता।
क्योंकि बहुत से लोग कम दरों पर काम करने के लिए क्या होते हैं, राजी। यदि उनको रेली काम मिल जाए तब तो उनकी मजदूरी भी अधिक हो जाए, लेकिन क्या होता है, काम मिलता नहीं है तो उनको जो मजदूरी मिलती है वो उसी पे कार्य करने के लिए राजी हो जाते हैं। क्योंकि उन्हें कम मजदूरी मिलती है इसलिए वो किसमें डूबे हुए हैं, कर्ज में। उन्हें घर की आवश्यकताओं के लिए पैसे तो चाहिए, मजदूरी तो मिलती है कम और वो भी नियमित रूप से नहीं मिलती, इसलिए वो किसमें डूबे हुए हैं, कर्ज में। कम मजदूरी के कारण बड़ी कठिनाई से परिवार का वो भरण पोषण कर पाते हैं। ठीक है बच्चों, तो इसका आंसर आप अपने लेवल पे दो श्रमिकों से बात करके लिख सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखें तो अगला क्वेश्चन क्या है कि एक ही भूमि पर उत्पादन बढ़ाने के अलग-अलग कौन से तरीके हैं, समझाने के लिए उदाहरणों का प्रयोग कीजिए। इसकी भी हम बात कर चुके हैं कि एक ही फसल पर, एक ही भूमि पर अधिक उत्पादन करने के लिए पालमपुर में दो प्रणाली हमने पढ़ी थी, एक तो बहुविध और दूसरी आधुनिक कृषि विधि। तो वही इसका आंसर आएगा कि उत्पादन बढ़ाने के तरीके बहुविध फसल प्रणाली की भूमि के एक ही टुकड़े पर एक ही वर्ष में अधिक फसलें उगाना, उसे बहुविध फसल प्रणाली। इस भूभाग पर कृषि उत्पादन बढ़ाने का यह सबसे प्रचलित तरीका है। पालमपुर के सभी किसान कम से कम कितनी फसल उगाते हैं? दो हमने बात की थी ना, खरीफ और रबी की। पिछले 15 से 20 वर्षों से कई लोग तीसरे फसल के रूप में भी आलू उगाते हैं, तीसरी फसल भी उगाते हैं। इसके अलावा मैंने बात की थी कि कुछ भूमि पर गन्ना भी उगाया जाता है। तो आधुनिक कृषि तरीकों का प्रयोग दूसरा क्या था, इसको आप सेकंड में लिख सकते हैं। पहला तो बहुविध हो गया, दूसरा हो गया आधुनिक कृषि तरीके। इसमें पंजाब, हरियाणा और उत्तर प्रदेश के किसान आधुनिक कृषि को अपनाते हैं। हरित क्रांति के दौरान अपनाया था, जिससे कि गेहूं का उत्पादन बहुत अधिक बढ़ा था। इन क्षेत्रों के किसानों ने सिंचाई के लिए नलकूपों, एच वाई वी बीज, रासायनिक खादों और कीटनाशकों का प्रयोग किया। ट्रैक्टर और थ्रेशर का प्रयोग भी किया गया, जिससे जुताई और फसल की कटाई क्या हो गई, आसान से हो गई और उन्हें प्रयासों में सफलता मिली और उन्हें गेहूं की अधिक पैदावार के रूप में इसका प्रतिफल मिला। एच वाई वी बीजों की सहायता से पैदावार 1300 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर से बढ़कर कितना हो गया, 3200 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर। और अब किसानों के पास बहुत सा अधिशेष गेहूं बाजार में बेचने के लिए, मतलब ये भी बता रहे हैं कि यह आधुनिक कृषि विधि से बहुत अधिक उत्पादन हुआ, जिससे कि उन्होंने उत्पादन का से अधिशेष अधिक हुआ और उसको बाजार में बेचकर लाभ भी कमाया। तो इस प्रकार से दो विधियों के बारे में जैसा कि हम चैप्टर में अध्ययन कर चुके थे, वही सारी चीजें लिख लेंगे आप इसका आंसर, आप इसको नोट भी जरूर कर लीजिएगा।
बच्चों, आज का अगला पाठ कक्षा दस में संस्कृत विषय में शुचि पर्यावरणम भाग पाँच।
विद्यार्थियों, आप पढ़ रहे थे आपका पहला पाठ आपकी पाठ्य पुस्तक का शुचि पर्यावरणम, और इसके अंतर्गत विद्यार्थियों आपने चार भागों का अध्ययन किया और पांचवें भाग में मैं लेकर आया हूं आपके लिए बहुशुद्धिकरणम इस उपशीर्षक के साथ में अगला पद्यांश। विद्यार्थियों, बहुशुद्धिकरणम, बहु यानी बहुत ज्यादा, अत्यधिक, शुद्धिकरणम यानी शुद्धिकरण करना, स्वच्छीकरण करना, स्वस्थ बनाना, स्वच्छ बनाना, ठीक है। तो ये उपशीर्षक यहाँ क्यों रखा गया है, इस पद्यांश में कवि क्या कहना चाहते हैं, इन सभी बातों को हम अध्ययन करेंगे। लेकिन इससे पहले पिछले भाग में जो आपको देकर गया था मैं, क्या कुछ प्रश्न, ठीक है विद्यार्थियों, कुछ प्रश्न मैं आपको देके गया था, तो आइए चर्चा करते हैं उन प्रश्नों की। पहला प्रश्न था, शतशकटीयानम कीदृशम धूमम मुंचति। ठीक है, शतशकटीयानम यानी कि जो सैकड़ों गाड़ियों की पंक्ति थी ना, वह किस प्रकार का, कीदृशम यानी किस प्रकार का, धूमम यानी धुआं, मुंचति यानी छोड़ती है। ठीक है, तो बताया था आपको काजल के समान काला, कज्जल मलिनम, यह आपका उत्तर हो जाएगा। एक पद में पूछा था तो एक पद में ही उत्तर लिखना है। ठीक है, फिर आगे है मानवानाम संसरणम कीदृशम अभवत। मानवों का जो संसरण है, चलना है, जाना है, वह कैसा हो गया है? कीदृशम यानी कैसा हो गया है, कठिन हो गया है ना, तो कठिनम। ठीक है, एक पद में उत्तर लिखना है। फिर है तीसरा, वाष्पयान माला कथम संधावती। जो वाष्पयान माला है वो कैसे, किस प्रकार से दौड़ती है। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए, इसमें आप देखेंगे वाष्पयान माला संधावती वितरंती ध्वानम। तो हम ध्वानम जो है वो पहले लिखेंगे और वितरंती बाद में लिखेंगे, अर्थात वाष्पयान माला ध्वानम वितरंती संधावती, ये हमारा उत्तर हो गया। ठीक है ना, समझ में आ गया। आइए आगे चलते हैं। अगला जो प्रश्न था, पंक्तयः अनन्तः इत्यनयो पदयो विशेषण पदम किम। अब देखिए, ऐसा भी आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है कि दो पद आपको यहाँ पर दे दिए और उनमें से पूछा कि विशेषण क्या है। तो देखिए, अनंता यानी बहुत सारी, पंक्तियां यानी पंक्तियां, पंक्तियां कैसी हैं? बहुत सारी हैं। तो यहाँ अनंत है, ठीक है ना, बहुत सारी है। तो यहाँ पर ये जो है पंक्तियों का क्या है, विशेषण है। ये क्या है, विशेषण है, और ये क्या है, विशेष्य है। ठीक है ना। तो यहाँ पूछा क्या है, विशेषण पूछा है, तो हमने लिख दिया अनंताः, ये हमारा उत्तर हो गया। यही लिखा है ना विद्यार्थियों आपने, ठीक है। तो आगे देखिए, पांचवा प्रश्न क्या है। पांचवा है संचलनम इति पदस्य समानार्थकम। ये प्रश्न मैंने कहा पहले भी आ चुका है इस प्रकार का। तो समानार्थकम यानी पर्याय पदम, ठीक है। तो पर्याय पद क्या है संचलन, संचलनम का? संसरणम, ठीक है ना, संसरणम जो कि यहाँ पर आया है अपने पास में, देखिए यहाँ पर कहाँ आया है, ये रहा, ठीक है ना। आ गई बात समझ में। तो ये हमारे प्रश्न थे जो आपको मैंने दिए थे, आपने सही सही लिखे होंगे, अगर नहीं लिखे तो यहाँ से आप लिख लीजिए और आगे से सही करने का प्रयास कीजिए, ठीक है ना। आइए हम चलते हैं अपने आज के भाग पर, बहुशुद्धिकरणम, ठीक है ना। इसमें कौन सा पद्यांश है, तो देखिए आपके सामने, वायुमंडलम भृशम दूषितम न ही निर्मलम जलम कुत्सित वस्तु मिश्रितम भक्ष्यम समलम धरातलम करणीयम बहिरंतर जगति तु बहुशुद्धिकरणम शुचि पर्यावरणम, ठीक है ना विद्यार्थियों।
यहाँ पर आपको बहुशुद्धिकरणम ये जो शीर्षक रखा गया है इसका, वो इसलिए रखा गया है कि पर्यावरण तो दूषित हो ही रहा है महानगरों में, लेकिन साथ ही साथ कुछ पदार्थ भी हैं जो यहाँ है, पर्यावरण में स्थित हैं, चाहे वो खाना हो, जल हो, ठीक है ना, पीने का वस्त्र, वस्तुएं हो, खाने की वस्तुएं हो, ये सारी वस्तुएं जो हैं वो क्या हो गई हैं, दूषित हो गई हैं। उसी के विषय में यहाँ पर चर्चा की गई है। तो देखिए वायुमंडलम, वायुमंडल जो है, ठीक है ना, भृशम, भृशम का मतलब है अत्यधिकम, अत्यधिकम, ठीक है ना, बहुत ज्यादा। दूषितम यानी दूषित हो गया है, दूषितम यानी दूषित हो गया है, यहाँ दूष धातु है और त प्रत्यय है, त प्रत्यय भूतकाल के अर्थ में होता है, ठीक है ना। तो भूतकाल के अर्थ में यानी कि दूषितम यानी दूषित हो गया है, प्रदूषित हो गया है, गंदा हो गया है, ठीक है ना। क्या वायुमंडल अत्यधिक दूषित हो गया है, प्रदूषित हो गया है, ठीक है। न यानी नहीं ही अव्यय है, ठीक है, निश्चय अर्थ में। निर्मलम यानी कि निर्मल, यहां पर देखिए मलेन रहितम, ठीक है, मलेन रहितम या मलस्य अभावः, जहां मल का अभाव हो, ठीक है ना। तो यहां पर देखिए ये हमने विग्रह किया यहां पर, और ऐसा भी विग्रह हो सकता है निर्गतम मलम यस्मात्, ठीक है ना, ऐसा भी विग्रह हो सकता है। तो यहां मल से जो रहित है वो निर्मल है, मल से अभाव, मल का जहां अभाव है वो निर्मल है। निर्गतम मलम, जिससे मल जो है निकल गया है ऐसे, ठीक है ना, वह क्या है, निर्मल यानी कि स्वच्छ। इसका अर्थ क्या होगा, स्वच्छ, स्वच्छ, ठीक है ना। जलम यानी जल, तो यहाँ क्या कहा है, न ही निर्मलम जलम, यानी जल जो है वह भी, वह कैसा नहीं है, निर्मल नहीं है, स्वच्छ नहीं है, अर्थात मलिन हो चुका है, वह भी प्रदूषित हो चुका है, ठीक है। समझ में आ रहा है। पहली पंक्ति में क्या कहा कवि ने कि वायुमंडल अत्यधिक प्रदूषित हो चुका है और जल भी निर्मल नहीं है, अर्थात वह भी मलिन अर्थात गंदा हो चुका है। फिर आगे क्या कहा, और क्या वस्तुएं जो है वह प्रदूषित हो गई हैं, तो आगे लिखा है भक्ष्यम यानी कि भोज्य पदार्थ, यानी खाने की वस्तुएं जो है वह भी कैसी हो गई हैं। आगे लिखा है कुत्सित वस्तु मिश्रितम, कुत्सित यानी बुरी वस्तु, यानी बुरी वस्तुओं से मिश्रितम यानी कि मिश्रित हो गई है। जो खाने के पदार्थ हैं उनमें जो नहीं खाने के पदार्थ हैं वो मिला दिए जाते हैं। जैसा कि आपने सुना होगा कि दाल में कंकर मिलते हैं, तो दाल जैसे ही छोटे-छोटे दिखने वाले कंकर उसमें मिला दिए जाते हैं ताकि दाल का वजन उतना बढ़ जाए और दाल कम देनी पड़े। तो ऐसी स्थिति में मिलावटी सामान, मिलावटी खाद्य पदार्थ बढ़ गए हैं। समलम, यहाँ पर देखिए समलम, यहाँ समास क्या होगा? मलेना सहितम। यहाँ अव्ययी भाव समास है, ध्यान रखना। कौन सा समास है? अव्ययी भाव, यानी कि मल के साथ में, मल से युक्त। ठीक है, क्या हो गया है? धरातलम। धरातल, ये धरातल जो है वह मल से युक्त हो गया है, गंदगी से युक्त हो गया है, प्रदूषित हो गया है। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए दो लाइनों में कवि ने क्या कहा कि वायुमंडल अत्यधिक प्रदूषित हो गया है और जल भी बहुत ज्यादा प्रदूषित हो गया है या निर्मल नहीं रहा, और जो खाद्य पदार्थ है वह भी बुरी वस्तुओं से, बुरी वस्तुओं से मिश्रित हो गया है और ये धरातल भी गंदगी से युक्त हो गया है। ऐसी स्थिति में करणीयम करना चाहिए, क्री धातु है, अनियर प्रत्यय है, ठीक है ना। अनियर चाहिए अर्थ या योग्य अर्थ, इन दोनों अर्थों में अनियर प्रत्यय होता है, ठीक है ना। तो यहाँ पर क्री यानी करना चाहिए, करणीयम यानी करना चाहिए। क्या करना चाहिए? बही, देखिए क्या करना चाहिए, इसका उत्तर तो है शुद्धिकरणम, और वो भी कैसा? बहुशुद्धिकरणम, बहुत ज्यादा शुद्धिकरण करना चाहिए। अब कैसे, कहाँ, किस प्रकार? तो यहाँ देखिए बही अंतर जगति, इस पद को हम यहाँ पर लेंगे बही अंतः जगति। देखिए कहाँ करना चाहिए? जगति यानी संसार में, जगत में, ठीक है। और किस प्रकार? बही बाहर और अंत यानी अंदर, यानी कि व्यक्तियों के मानसिकता में, यानी सोच में, विचारों में, और साथ ही साथ बाहर भौतिक रूप से पर्यावरण में, संसार में जो है ना, क्या करना चाहिए? बहु शुद्धिकरण करना चाहिए, ठीक है। तब जाकर के हमारा पर्यावरण कैसा होगा? शुचि पर्यावरणम, शुचि पर्यावरण बनेगा, अच्छा सुंदर स्वच्छ वातावरण का निर्माण होगा। तो कभी हमें यही कहना चाहते हैं कि यहाँ पर वायुमंडल भी प्रदूषित है, जल भी प्रदूषित है, और जो भोज्य पदार्थ है वो भी बुरी वस्तुओं से ग्रसित हो चुके हैं, और ये धरातल भी गंदगी से युक्त हो चुके हैं। ऐसी स्थिति में इस संसार में बाहर और अंदर, यानी लोगों के मानसिकता में और लोगों के बाहरी रूप से, भौतिक रूप से बहु शुद्धिकरण करना चाहिए, जिससे कि पर्यावरण सुरक्षित और स्वच्छ रह सके। अतः हमें अच्छे वातावरण की ओर ही जाना चाहिए, ये कवि यहाँ पर कहना चाहते हैं, ठीक है ना। आइए आगे चलते हैं। आगे देखिए शब्दार्थ है हमारे पास में वृषम यानी अत्यधिकम, यानी अत्यधिक, बहुत ज्यादा, ठीक है।
दूषितम यानी प्रदूषितम, प्रदूषित, निर्मलम यानी स्वच्छम, स्वच्छ, ठीक है। कुत्सित वस्तु मिश्रितम, इसका मतलब है अभोज्य वस्तु भी सम्मिश्रितम, यानी कि जो नहीं खाने योग्य वस्तु है उनसे युक्त, मिलावटी वस्तुओं से युक्त, ऐसा अर्थ कह सकते हैं आप। भक्ष्यम यानी खाद्य पदार्थम अर्थात भोज्य पदार्थ, ठीक है। समलम यानी मलयुक्तम, गंदगी से युक्त, ठीक है। आइए आगे चलते हैं। आगे अपने पास में है अन्वयः, ठीक है। अन्वय क्या कहा है, देखिए ही वायुमंडलम वृषम दूषितम अस्ति, निर्मलम जलम न अस्ति, कुत्सित वस्तु मिश्रितम भक्ष्यम अस्ति, समलम धरातलम अस्ति, जगति बहि अंतः तु बहु शुद्धिकरणम करणीयम। बहुत ही सरल भाषा में कवि ने कहा है क्या कि वायुमंडल बहुत ज्यादा दूषित है, निर्मल जल नहीं है, कुत्सित वस्तुओं से मिश्रित भक्ष्य है यानी भोज्य पदार्थ है, और ये गंदगी से युक्त धरातल हो चुका है। तो इसलिए जगत में, संसार में, बाहर और अंतः यानी अंदर, तू यानी निश्चय ही, बहु यानी अत्यधिक, शुद्धिकरणम यानी शुद्धिकरण, स्वच्छीकरण, स्वच्छता करणीयम करनी चाहिए, ठीक है। अब यहाँ पर भावार्थ क्या कहना चाह रहे हैं, हमें क्या शिक्षा देना चाह रहे हैं और हमसे क्या अपेक्षाएं रखते हैं। कवि स्पष्ट यति यत् अस्माकं वायुमंडलम अत्यधिकं प्रदूषितम अभवत्, अत्र जलम अपि स्वच्छं नास्ति, कुत्सित वस्तुभिः मिश्रणेन भोज्य पदार्थः अपि नष्टः जातः, धरातलम् अपि मलयुक्तं जातम्। अतः अस्माभिः पर्यावरण रक्षणार्थम् अधुना अन्तः करणस्य बहिर्जगतः च शुद्धिकरणं करणीयं, शुचि पर्यावरणं रचनीयम् इति, ठीक है। यहाँ पर देखिए, कवि स्पष्ट यति, कवि स्पष्ट करते हैं कि हमारे हमारा जो वायुमंडल है वह बहुत ज़्यादा प्रदूषित हो गया है। यहाँ पर जल भी जो है, ठीक है ना, इस स्थल मंडल पे जो जल भी है वह स्वच्छम नास्ति, स्वच्छ नहीं है। बुरी वस्तुओं से या बुरी वस्तुओं के मिलने से, मिश्रण से भोज्य पदार्थ भी जो उनका ओरिजिनलिटी है यानी कि उनकी वास्तविकता है, ठीक है, वह क्या हो गई है, नष्ट हो गई है। धरातलम अपि, धरातल भी मलयुक्तम जातम, मलयुक्त हो गया है, गंदगी से युक्त हो गया है। इसीलिए हमारे द्वारा पर्यावरण की रक्षा के लिए अभी अंतःकरणस्य, अंतःकरण का व्यक्ति, प्रत्येक व्यक्ति के अंतःकरण का, मन का, ठीक है, बहिर्जगति जगतः च, और जगत का जो बाहरी रूप है, भौतिक रूप है, वह उसको शुद्धिकरणम करणीयम, उसका शुद्धिकरण करना चाहिए। और इस प्रकार शुचि पर्यावरणम रचनीयम इति, शुचि पर्यावरण, पवित्र पर्यावरण का रचना, उसकी रचना करनी चाहिए। ये कवि की कामना है, ये हमसे अपेक्षा रखते हैं, ठीक है ना। तो हमें क्या करना है, अच्छे वातावरण का निर्माण करना है, ठीक है ना। तो आइए आगे चलते हैं। विशेषः, विशेष है यहाँ पर संधि बहिरंतर जगति, बहि अंतः जगति, ऋत्व विसर्ग संधि है, यहाँ विसर्ग है दो जगह, दोनों को र हो गया है। फिर है समास निर्मलम, देखिए मैंने बताया था निर्गतः मलः यस्मात् तत् निर्मलम, ठीक है ना, प्रादि बहुव्रीहि समास बोलते हैं इसे, और मलस्य अभाव अव्ययी भाव समास, तो दोनों समास यहाँ पर हैं, ठीक है, दोनों का विग्रह है वो अलग अलग है, ध्यान रखना है। फिर है समलम मलेन सहितम अव्ययी भाव समास है। दूषितम दूष और त प्रत्यय है, करणीयम में क्रि और अनियर प्रत्यय है, ठीक है ना।
बच्चों, आज का अगला पाठ कक्षा दस में सिंधी व्याकरण विषय में अद्दू।
बालको, असीं पढ़ी रहिया आहियूं ग्रामर, व्याकरण ऐं अॼु असीं नयो टॉपिक शुरू करे रहिया आहियूं, सो तमामु इंपॉर्टेंट आहे, उहो आहे अदद। अदद छा थींदो आहे, हुनजा घणा प्रकार थींदा आहिनि, पढ़ंदासीं अॼु असां हिन वीडियो में। इहो जेको अदद वारो टॉपिक आहे बालको, दर्जो छहों खां दर्जो ॾहों ताईं ॾाढो इंपॉर्टेंट आहे। ऐं हिन खां पहिरीं नंढी क्लासुनि में बि अगरि तव्हां सिंधी पढ़ी रहिया, पढ़ी अची चुका आहियो त तव्हां ज़रूरु पढ़ियो हूंदो, तव्हांखे ज़रूरु पतो हूंदो की अदद छा थींदो आहे। हर भाषा जी पंहिंजी पंहिंजी ग्रामर, व्याकरण थींदी आहे ऐं हुन हिसाब सां ई असांखे भाषा लिखणी पवंदी आहे व्याकरण जे लिहाज़ सां ई, छाकाणि त व्याकरण जा कुझु स्टैंडर्ड हुअणु ज़रूरी आहे ऐं व्याकरण ज़रूरी बि आहे, छाकाणि त अगरि तव्हांखे व्याकरण जो ग्रामर जो ध्यान हूंदो, तव्हांखे ॼाण हूंदी, नॉलेज हूंदी बालको, त तव्हां मज़मून लिखण वेंदा या कॾहिं तव्हां का कहाणी लिखण वेंदा त तव्हांजे उन में व्याकरण जे हिसाब सां का ग़लती न थींदी। गॾोगॾु असीं जॾहिं सुवालनि जा जवाब लिखंदा आहियूं बालको, तॾहिं असांखे व्याकरण ॾाढी कमु ईंदी आहे। तंहिं करे वीडियो जेके ग्रामर वारा आहिनि ॾाढी ध्यान सां ॿुधंदा, सम्झंदा, गॾोगॾु पाण सां गॾु पेन ऐं ग्रामर जी कॉपी गॾु खणी करे वियो ऐं लिखंदा वञो की अॼु जे वीडियो में असीं अदद पढ़ंदासीं, सम्झंदासीं। पहिरीं त ॾिसूं की अदद जेको आहे हुनखे हिंदी में छा चवंदा आहियूं। हिंदी में अदद खे चवंदा आहियूं बालको असीं वचन। तव्हां ॿुधो हूंदो ज़रूरु, एक वचन बहुवचन, यानी कि हीअ त वचन थींदो आहे, उहो छा भाषा कहिड़ी लिखंदासीं असां एग्ज़ाम में, उहो पढ़ूं पहिरीं, पोइ सम्झंदासीं हुनखे।
व्याकरण जे लिहाज़ खां वचन या अदद जो अर्थ आहे संख्या। छा मतिलबु थी वियो? संख्या थी वियो, यानी टे थी विया हिते मतिलबु अदद, वचन, संख्या। यानी शब्द जे जंहिं रूप द्वारा संख्या जो बोध थींदो आहे तंहिंखे अदद चइबो आहे। यानी को अखर पढ़ी छॾियो असां ऐं हुन अखर सां असांखे पतो पवे की भई संख्या केतिरी आहे, उनखे असीं छा चवंदा आहियूं? अदद चवंदा आहियूं, वचन चवंदा आहियूं, संख्या चवंदा आहियूं। ॿीअ तरह चई सघिजे थो त नाम, सर्वनाम ऐं क्रिया जे जंहिं रूप द्वारा अदद संख्या जो बोध थींदो आहे उनखे वचन चवंदा आहियूं। असीं मिसाल सां सम्झूं की ॾिसो हिते माँ हिकु ॿ फ़ोटो लॻाए रखियो आहे। हिते केरु आहे? हिकु बांदर, हिते पंज बांदर। यानी कि माँ हिकु त ही फ़ोटो ॾिसी करे ॿुधाए छॾंदमि की ही बांदर आहे ऐं हिनखे ॾिसी करे चवंदमि बांदरा आहिनि। बांदर कान चवंदमि, बांदर हिनखे चवंदसि, हिनखे छा चवंदसि? बांदरा। हिकु दफ़ो असीं लिखी वठूं त उन सां असांखे सुठी तरह ॼाण थी वेंदी की भई आख़िर अदद आहे छा। बांदर अखर पढ़ूं था, को बि अखर आहे, संज्ञा आहे चाहे सर्वनाम आहे, इस्म आ ज़मीर आहे, हुन अखर खे पढ़ण सां ई असांखे ॼाण पवे थी की भई ही घणा आहिनि, संख्या जी ॼाण पवे थी, तंहिंखे ई असीं सिंधीअ में अदद चवंदा आहियूं, हिंदीअ में वचन चवंदा आहियूं या संख्या चवंदा आहियूं। त व्याकरण जे लिहाज़ खां अदद ॾाढो ई इंपॉर्टेंट टॉपिक आहे, छाकाणि त को बि अखर पढ़िजे ऐं हुन सां असांखे ॼाण पवे की भई उन्हनि जी संख्या घणी आहे, उहो ई अदद थींदो आहे। जीअं माँ पढ़ियो बांदर, असांजे इम्तिहान में फ़ोटो त ईंदी कान, असांजे इम्तिहाननि में त अखर ईंदो, त बांदर पढ़ण सां मूंखे पतो पवे थो की हिकु ई बांदर। माँ पढ़ां थी बांदरा त पतो पवे थो की भई हिकु खां वधीक आहिनि त हिननि जो वचन अलॻि अलॻि थी वियो। त <clears throat> वचन या अदद जो मतिलबु थींदो आहे संख्या। हाणे हीअ त थी अदद जी माना। <clears throat> हाणे पढ़ूं असीं अदद जा क़िस्म। क़िस्म यानी उन जा प्रकार, उन जा भेद घणा थींदा आहिनि। आम तौर ते अदद जा ॿ क़िस्म थींदा आहिनि। घणा क़िस्म थींदा आहिनि बालको? अदद जा ॿ क़िस्म थींदा आहिनि, अदद वाहिद, अदद जमऊ। हिते माँ हिंदीअ में बि लिखियो आहे, पर इम्तिहाननि में तव्हां हिंदी में न लिखी ईंदा, केवल सिंधीअ में ई लिखंदा की अदद जा ॿ क़िस्म थींदा आहिनि, अदद वाहिद, अदद जमऊ। वाहिद अखर तव्हां लाइ नई नयो थी सघे थो, लेकिन जमऊ तव्हां जमावड़ो असीं पहिरीं पढ़ी चुका आहियूं बालको।
जमउ यानी जमावड़ो, यानी जमउ ॾाढा सारा, जमावड़ो कंहिंसां थींदो? हिक सां त जमावड़ो थींदो कान, हिक खां वधीक हूंदा त जमउ बहुवचन, वाहिद एकवचन। मतिलबु की वाहिद थी वियो एक वचन या वाहिद विकारी शब्द जी उहा सूरत आहे जंहिं द्वारा हिक ई शख़्स या शइ जो बोध थींदो आहे। यानी वाहिद जो मतिलबु आहे एक वचन, जंहिं अखर खे पढ़ण सां असांखे हुन विकारी शब्द जी संख्या जो पतो पवे की उहो हिकु ई आहे, तंहिंखे असीं अदद वाहिद चवंदा आहियूं, यानी एक वचन चवंदा आहियूं। मिसाल, मोर, ॿकरी, काठी, घड़ी, पेन। हिकु त माँ चवां पेन, पेन यानी हिकिड़ी पेन, हिकु माँ चवां पेनूं त घणियूं थी वयूं, त पेन छा थी वियो? अदद वाहिद जो उदाहरण मिसाल थी वियो। छोकिरो त वाहिद जो उदाहरण, छोकिरा त अदद जमउ जो उदाहरण थी वियो। त इहो अदद वाहिद छा थियो? जंहिंसां असांखे हिकिड़े जी ॼाण पवंदी आहे। मिसाल, बांदर नचे थो, त हिते असांखे इस्म या ज़मीर ते ई ध्यानु ॾियणो आहे, छाकाणि हुननि जो ई असांखे अदद पुछियो वेंदो। त बांदर, हिकु बांदर अदद वाहिद जो मिसाल। कोयल, हिकिड़ी कोयल त वाहिद। छोकिरी, घणियूं छोकिरियूं, तमामु घणियूं छोकिरियूं, हिकु छोकिरी। माँ, हिते माँ जेको आहे सर्वनाम जो ज़मीर जो प्रयोग कयो वियो आहे। असीं हुजूं हा त जमउ थी वञे हा, पर हिते माँ आहे त अदद वाहिद। हाणे हिन माँ जो बि पुछी सघनि था ऐं स्कूल जो बि पुछी सघनि था त वाहिद। अम्मा आखाणी ॿुधाए थी, अम्मा घणियूं थियूं, अम्माऊं त कान्हनि, हिकिड़ी अम्मा, त हीअ सभु छा थिया ॿालको? अदद वाहिद जा मिसाल थी विया। ॿियो अदद जमउ तमामु सवलो आहे। बहुवचन उहो विकारी शब्द आहे जंहिं द्वारा हिक खां वधीक शयुनि, शख़्सनि वग़ैरह जो बोध थींदो आहे। यानी जमउ यानी जमावड़ो, कंहिंजो जेको आहे इकट्ठो थियणु। जमउ जो मतिलबु इहो ई आहे त जंहिंसां असांखे हिक खां वधीक जी ॼाण पवे थी उनखे असीं अदद जमउ चवंदा आहियूं। जीअं त छितियूं, हिकु छित छितियूं, चिठी चिठियूं, मखियूं, पुट, वण। हिकु त चऊं असां वण, वण यानी हिकिड़ो वण, ऐं असां चऊं वण यानी हिक खां वधीक वण। हिकु माँ चवां ॿकरी त हिकिड़ी ॿकरी, ॿकरियूं ख़ूब सारियूं ॿकरियूं। मेज़, हिकिड़ी मेज़, मेज़ूं ख़ूब मेज़ूं। त हीअ अदद जमउ जो मिसाल थी विया। हाणे हिकु दफ़ो वरी सेंटेंस वारे मिसालनि सां ॾिसूं असां। असीं वञूं पिया, असीं यानी हिकु त चऊं माँ, हिकु चऊं असीं, असीं मतिलबु ॾाढा, ख़ूब ॼणा आहिनि, ॿ आहिनि। मोर, नचनि पिया, हिकिड़ो मोर कान्हे, ख़ूब मोर आहिनि। माली मालाऊं पियो ठाहे, त हिते असां मालाऊं जो अखर खयो आहे। मालाऊं जेको आहे जमऊ जो मिसाल आहे ऐं माली हिकिड़ो माली आहे, सो अदद वाहिद जो मिसाल आहे। छोकिरा स्कूल वञनि पिया, हिते छोकिरा अदद जमऊ जो मिसाल थी वियो ऐं स्कूल वाहिद जो मिसाल थी वियो। सुठी तरह ॾिसंदा वञो, पढ़ंदा वञो ॿालको, ॾिसो माँ लिखंदी पई वञा कि छोकिरा यानी ख़ूब सारा, त जमऊ जो स्कूल हिकिड़ो स्कूल वाहिद जो मिसाल थी वियो। मूंखे, मूंखे यानी हिकु ॼणो ई त चवंदो मूंखे, इहो थी वियो वाहिद जो मिसाल। भेनरूं, त इहो थी वियो जमऊ जो मिसाल। यानी हिन टिन सेंटेंस में ॾिसो ॿ ॿ अदद जा प्रकार अची रहिया आहिनि। कहिड़ा आहिनि? माली, हिकिड़ो माली, मालाऊं, ख़ूब सारी मालाऊं, छोकिरा, ख़ूब सारा छोकिरा, स्कूल, हिकिड़ो स्कूल, मूंखे यानी हिकु माँ, भेनरूं यानी हिकु खां वधीक भेनरूं। त इहे थिया अदद वाहिद जा मिसाल। हाणे ॾिसूं की भई अभ्यास प्रश्न असांजा कहिड़ा ईंदा आहिनि इम्तिहाननि जे लिहाज़ सां तयारी पिया कयूं असां। अदद जी माना लिखो, अदद घणनि क़िस्मनि जा थींदा आहिनि। त असांखे छा करिणो आहे की सभिनी खां पहिरीं उहो ई की पहिरीं अदद जी असांखे माना लिखणी आहे ऐं हेठां असांखे मिसाल बि लिखणा आहिनि। हाणे इहे तव्हांजे मथां आहे की तव्हां हिकु हिकु अखर जो मिसाल लिखी था सघो या वाक्य ठाहे करे जुमला ठाहे मिसाल लिखी ईंदा। तंहिंखां पोइ असांखे हीअ त हिकिड़े जेको क्वेश्चन असां खां पुछियो की भई अदद जी माना लिखो, त असां अदद जी माना लिखी हेठां मिसाल लिखी छॾिया। ॿियो ॾिसूं कहिड़ो क्वेश्चन आहे। अदद घणनि क़िस्मनि जा थींदा आहिनि, त अदद ॿिनि क़िस्मनि जा थींदा आहिनि, अदद वाहिद, अदद जमऊ। यानी हिकु हिन जो आंसर ॿ आंसर ठहंदा हिन जा। अदद जा असांखे छा लिखणा आहिनि ॿालको? अदद जा असांखे क़िस्म लिखणा आहिनि की भई अदद जा ॿ क़िस्म थींदा आहिनि। पहिरियों थींदो आहे अदद वाहिद, पोइ हिनखे बि एक्सप्लेन करिणो आहे, हिन जा बि मिसाल लिखणा आहिनि। पोइ असांखे लिखणो आहे ॿियो प्रकार जेको आहे अदद जमऊ, हिन जा बि असांखे पहिरीं माना लिखणी आहे, पोइ हेठां मिसाल लिखणा आहिनि, तॾहिं ई इहो तव्हांजो जवाब पूरो थी सघंदो। ठीकु आहे ॿालको, त इहे छा थी विया अदद जा जेको क्वेश्चन असांजो हिकिड़ो अची सघे थो उहो माँ ॿुधायो की अदद जी छा अची सघे थी, माना लिखो, डेफिनेशन लिखो ऐं अदद जा क़िस्म लिखो। ॿियो सवाल ॾिसूं असांजो कहिड़ो अची सघे थो। नंढी क्लासुनि में इहे वधीक ईंदा आहिनि। अगरि असां ॻाल्हि कयूं।
दर्जो नाव ॾहीं जी त हिन खां जेको पहिरीं वारो असां को सवाल पुछियोसीं न, जे कयोसीं असां की माना ऐं क़िस्म, उहो नाए ॾेण लाइ ज़रूरी आहे ऐं इहो बि अची सघे थो, पर वधीक इहो नंढनि क्लासनि लाइ रखंदा आहियूं असां। अदद जमउ ठाहियो, यानी कि हीअ जेके अखर ॾिनल आहिनि न असांखे एग्ज़ाम में ईंदा, अदद वाहिद जा ईंदा। कहिड़ा आहिनि इहे? इहे वारा त आहिनि अदद वाहिद जा, सिंगुलर जा, एक वचन जा, ऐं हीअ आहिनि अदद जमउ जा। त तमामु सवलो आहे इहो, त पढ़ंदा हिकु दफ़ो ऐं यादि थी वेंदव। बुझो, बुझा, खाॼो, खाॼा, मट, मट, लकुण, लकुण, दर, दर, देव, देव, ॻोढ़ो, ॻोढ़ा, कंगण, कंगण, सिज, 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 शींहं, शींहं। हाणे हिन में असां सिंधीअ में ॾाढो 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 माइनर असांजो फ़र्क़ु थींदो आहे सिंगुलर प्लूरल में कई अखरनि में। जीअं की ॾिसो हिते बुझो ऐं बुझो जो बुझा, बसि हिकिड़ी मात्रा हटाए करे ॿी मात्रा लॻाए छॾी त छा थी वियो? एक वचन जो बहुवचन थी वेंदो आहे। खाॼो जो खाॼा, हिते बि हिकु मात्रा ओ जी हटाए आ त एक वचन जो बहुवचन थी वियो। त बालको तमामु सवलो टॉपिक आहे इहो असांजो। उम्मीद आहे की तव्हां अदद जी माना छा थींदी आहे हिकु दफ़ो दोहरान कयूं। अदद आहे उहे अखर, यानी उहे इस्म थी सघनि था, ज़मीर थी सघनि था, जंहिंसां असांखे हुननि जी संख्या पतो पवंदी आहे, तंहिंखे असीं छा चवंदा आहियूं? अदद चवंदा आहियूं। अदद जा घणा प्रकार थींदा आहिनि? अदद जा ॿ प्रकार थींदा आहिनि। हिकु थींदो आहे अदद वाहिद, ॿियो थींदो आहे अदद जमउ। अदद वाहिद छा आहे? अदद वाहिद आहे अहिड़े अखरनि सां जंहिंसां असांखे कंहिं बि शइ जे हिकिड़े थियण जी, यानी हिकिड़ी ई आहे, जी ॼाण पवे थी, तंहिंखे असीं अदद वाहिद चवंदा आहियूं। हिनजो एग्ज़ाम्पल मिसाल आहे घोड़ो, खाॼा, घोड़ो, खाॼो, छोकिरी। हाणे ॿी ॻाल्हि कयूं की अदद जमउ, यानी ॿियो प्रकार जेको अदद जो आहे, जेको आहे अदद जमउ। हुन अदद जमउ छा थींदो आहे त अहिड़ा अखर इस्म या ज़मीर हुजनि जिन सां असांखे कंहिं बि शइ जी या इंसान जी पतो पवे की भई हू हिकु खां वधीक आहिनि, यानी कि हिकु खां वधीक यानी ॿ चारि घणा बि थी सघनि था, उन्हनि खे असीं चवंदा आहियूं अदद जमउ। हिन जा एग्ज़ाम्पल आहे छोकिरियूं, स्कूल, घड़ियूं। ठीकु आहे बालको, त इहो असांजो टॉपिक अदद।
इते ई समाप्त थियो। मिलूं था अॻिले वीडियो में, तेसीं ताईं नमस्ते।
बच्चों, आज हमने पढ़ा है कक्षा नौ में सामाजिक विज्ञान विषय में बुक अर्थशास्त्र से पालमपुर गांव की कहानी भाग आठ, नौ व कक्षा दस में संस्कृत विषय में शुचि पर्यावरणम भाग पाँच व सिंधी व्याकरण विषय में।
प्यारे बच्चों, पढ़ाई के साथ साथ थोड़ी मस्ती भी होनी चाहिए, इसलिए शिक्षा दर्शन आपके लिए हर शनिवार लेकर आए हैं नो बैग डे। यहाँ आप करियर से संबंधित जानकारी, क्राफ्ट, कला, पपेट शो, जीवन कौशल व मनोरंजक कहानियां सुनेंगे। नई जानकारियों का लाभ व ढेर सारा मनोरंजन नो बैग डे के साथ देखना ना भूलें शिक्षा दर्शन। बच्चों, हमारे इस कार्यक्रम के कंटेंट पार्टनर हैं मिशन ज्ञान तथा इस कार्यक्रम में तकनीकी सहयोग UNICEF, Sterlite, Aid India Foundation एवं पिरामल फाउंडेशन द्वारा प्रदान किया जा रहा है।
बच्चों, आपको यह कार्यक्रम कैसा लगा? अपने सुझाव अवश्य दें। कार्यक्रम से संबंधित आपके सुझाव हमें ईमेल और डाक द्वारा भेज सकते हैं। हमारा ईमेल एड्रेस है feedback dot Shiksha Darshan two zero two one at the rate Gmail dot com और डाक का पता है निदेशक Rajasthan राज्य शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद, 111 सहेली मार्ग, सहेलियों की बाड़ी के सामने, Udaipur 313001।